Now today our topic is protein and very much important topic and not only important for examination purpose but also very important in our life. क्या है Protein? याद कीजिए मैंने आपको कहा था कि हम लोग अपने सिलेबस में वैसे चार प्रकार के बायोमोलिक्यूल्स हैं। मैंने कहा था Protein है, लिपिड है, कार्बोहाइड्रेट है और न्यूक्लिक एसिड है। ये चार बायोमोलिक्यूल्स हमें पढ़ने हैं। तो आज हम Protein उठाते हैं सबसे पहले, वेरी इंटरेस्टिंग है इसलिए। तो Protein, सबसे पहली बात, ये वर्ड आया कहाँ से? बेसिकली ये ग्रीक वर्ड है, प्रोटीओस एक ग्रीक वर्ड है। प्रोटीओस, ओ एस ई, प्रोटीओस, वहाँ से उठ के आया ये Protein. बेसिकली प्रोटीओस का मतलब ही होता है प्राइमरी, मतलब इंपॉर्टेंट। जैसे मैं कहता हूँ बार बार आप लोगों को कि, अ, study is primary for student, मतलब स्टडी स्टूडेंट के लिए प्राइमरी है and all things are secondary, चाहे जो कुछ भी हो वो सेकेंडरी है। मतलब ये स्टडी तो इंपॉर्टेंट है, बाकी चीज समय मिला तो ठीक है, नहीं मिला तो भी ठीक, लेकिन स्टडी का तो समय निकालना ही पड़ेगा। Means study is very important for student life. ठीक उसी प्रकार से protein is very important primary for the life. Life क्या होता है इसके बारे में आप लिविंग वर्ल्ड में पढ़ चुके हैं। मैथ वाले बच्चे भी इसलिए मैं एक बार समझा देता हूँ। देखिए लाइफ का मतलब सीधा सीधी मतलब ये होता है, देखिए लिविंगनेस का मतलब समझिए क्या होता है। अगर कोई ऐसा स्ट्रक्चर, मान लो कि ये स्ट्रक्चर है, इस स्ट्रक्चर को और इसमें जो फंक्शन हो रहे हैं स्ट्रक्चर के द्वारा, इस स्ट्रक्चर एंड फंक्शन को मेंटेन करने की प्रॉपर्टी अगर खुद ये बॉडी रखता है तो ये बॉडी लिविंग है, ये बॉडी लिविंग है। And the property to maintain structure and function by own self, this is called as livingness and this is called as life. और इस लाइफ के लिए Protein मस्ट है, Protein एसेंशियल है, प्राइमरी है। बाकी चीज भी इंपॉर्टेंट है लेकिन protein is very much important. तो वहाँ से ये वर्ड आया है Protein. बराबर कहते हैं ना Protein खाओ लाइफ में जरूरी है, Protein खाओ, Protein खाओ। अब रही बात कि Protein का सोर्स क्या है, तो देखो भैया Protein का सोर्स अलग-अलग है। दाल है, मिल्क है, अ, मीट है, एग है। चिकन में ज्यादा Protein होता है as compare to mutton, egg में सबसे ज्यादा, एंड मिल्क में, एंड मेनी मोर। अलग-अलग वेजिटेबल्स हैं, पनीर, पनीर में बहुत ज्यादा Protein होता है, बहुत ज्यादा Protein, अ, मि-, अ, पनीर है एंड मेनी मोर। बहुत सारे फूड कंपोनेंट है जिसमें Protein भरे पड़े, फ्रूट्स हैं, मेनी मोर। तो सभी में Protein, ऑलमोस्ट ऑल डाइट में Protein होता है, किसी में ज्यादा किसी में कम। अगर आपसे कोई पूछे कि कोई ऐसे डाइट का नाम बताओ जो Protein रिच डाइट है, तो दो चार नाम सुन लो, दाल, सोयाबीन, एग, पनीर, चार मैंने बता दिया, ठीक है। बाकी आप गूगल कर लेना, ये चार मोस्ट कॉमन है जो हम सब आसपास खाते रहते हैं, ठीक है। तो ये सारे क्या Protein रिच डाइट है।
और दूसरी बात मैं आपको एक बात बता देता हूँ, जितने भी बायोमोलिक्यूल्स मैंने बोले आपको पढ़ाने आपकी सिलेबस में है, क्या क्या बोला है मैंने? Protein पढ़ाऊँगा, मैं आपको लिपिड पढ़ाऊँगा, मैं आपको कार्बोहाइड्रेट पढ़ाऊँगा, मैं आपको न्यूक्लिक एसिड मतलब डीएनए आरएनए पढ़ाऊँगा। बच्चों, इन सारे के सारे बायोमोलिक्यूल्स में से सबसे ज़्यादा डाइवर्सिटी Protein रखता है। डाइवर्सिटी मतलब समझ रहे हो, वैरायटी ऑफ Protein है भाई, बहुत सारी Protein है। अब Protein इतने टाइप के कैसे बन गए, इसके बारे में हम आगे डिटेल में चर्चा करेंगे। और एक बात जान लीजिए, हम आपको सेल पढ़ा चुके हैं बायो वाले बच्चों। सेल में याद कीजिए मैंने कहा था कि सेल का बिल्डिंग ब्लॉक होता है Protein. हाँ वो अलग बात है कि सेल मेम्ब्रेन में मेजर कंपोनेंट मेनली लिपिड देखने को मिलता है, बट सेल के ऑलमोस्ट हर स्ट्रक्चर में Protein का इन्वॉल्वमेंट है, including cell membrane, cell organelle and many more, cytoskeleton. देख लो ना आप, सब चीज में Protein याद करो, सेल ऑर्गेनली वगैरह, हर दिन Protein नाम आता ही था। Protein ऑलमोस्ट सेल में हर जगह मिलता है, so that they are called as building block of our cell. जैसे कि आप देखो, आपका जो मकान बना है, ईंट हर जगह है, तो ईंट को आप क्या कहते हो? Building block of our building, मतलब कि building block of our home. क्यों कहते हो? क्योंकि ईंट सभी जगह है। हाँ, अब कुछ चीजें कहीं पे है, कुछ चीजें कहीं पे नहीं है। जैसे दरवाजे का कुंडी केवल दरवाजे में है, जैसे पंखा लटकने वाला केवल छत में है, जैसे खिड़की केवल एक साइड है। तो ये सब भी जरूरी है एक रूम के लिए, बट ईंट तो हर जगह है। छत के आसपास में भी ईंट है, खिड़कियों के बगल में भी है, दरवाजे के बगल में भी है। तो ईंट को आप बोल रहे हो बिल्डिंग ब्लॉक, ओके। इसका मतलब नहीं कि केवल वही बनाया मकान को, मकान बनाने में सबका रोल है। तो building block of our cell is protein, ठीक। दूसरी बात, protein may be structural, may be may be structural and may be functional. और इसकी बातें हम कर चुके हैं सेल में ही। सुनेगा, अगर कोई ऐसा Protein जो सेल का कोई स्ट्रक्चर बनाने में भाग ले रहा है, जैसे सेल के मेम्ब्रेन का पार्ट बन गया, याद कीजिए intrinsic protein, extrinsic protein, integral और पेरिफेरल Protein, सेल मेम्ब्रेन का हिस्सा बन गया जो ट्रांसपोर्टेशन में अपना रोल दिखा रहा है, सेल ऑर्गेनेली का हिस्सा बन गया, अरे साइटोस्केलेटन बना दिया, ट्रांसपोर्ट करवाने में काम आ रहा है, स्पिंडल फाइबर बना दिया जो सेल डिवीजन में काम आ रहा है। तो ये सब फंक्शनल Protein नहीं है, these are structural protein and some are functional protein. Functional protein कौन होते हैं? ऐसे Protein जो मॉडिफाई होके एंजाइम बना दे। डिटेल में पढ़ेंगे हम एंजाइम को, एंजाइम बना दे। ऐसे Protein जो मॉडिफाई होके हार्मोन्स बना दे। आप पढ़ रहे हैं हार्मोन्स, आप पढ़ चुके हैं प्रोटीनेशियस हार्मोन कौन कौन से हैं। अगर आप सेक्स हार्मोन को छोड़ दो और एड्रिनल कॉर्टेक्स के हार्मोन छोड़ दो तो बाकी सारे हार्मोन तो Protein के ही बने हुए थे, याद करो।
तो फंक्शनल Protein कौन होते हैं? जो एंजाइम्स, हार्मोन्स, ऐसे कोई भी बायोमोलिक्यूल्स, बायोकेमिकल जो किसी न किसी मेटाबॉलिज्म में इन्वॉल्व हो रहा है, मेटाबॉलिज्म में इन्वॉल्व हो रहा है, नॉन एज फंक्शनल Protein. और जो किसी स्ट्रक्चर का हिस्सा है, नॉन एज स्ट्रक्चरल Protein. और याद कीजिए मैंने आपको कहा था कि Protein तो भैया बायो मैक्रोमोलिक्यूल क्या है? बायो मैक्रो, बायो मैक्रोमोलिक्यूल। अब आप लोग मुझे बताएँगे कि बायो मैक्रो, जिससे पूछूँगा वो बताएँगे, बायो मैक्रोमोलिक्यूल का मॉलिक्यूलर वेट कितना होता है? हर्षित श्रीवास्तव बताएँगे बायो मैक्रोमोलिक्यूल का मॉलिक्यूलर वेट कितना होता है?
Sir less than 800.
Less.
Yes.
Kaif Khan बोलिए, माइक ऑन करके।
सर नहीं पता है।
अच्छा नहीं पता है, वाह गजब यार, गजब ही कर रहे हो। ज्योति कुमारी 159 कितना होता है मॉलिक्यूलर वेट? पूरा टाइम पास चल रहा है ना, ऑफलाइन का मजा ले रहे हैं जीवन में, जिंदगी का मजा लीजिए, जीवन का जीवन जी लीजिए। अंशु रानी, मॉलिक्यूलर वेट कितना होता है बायो मैक्रो का?
Sir minimum 800.
कितना? लेस देन 800।
मिनिमम.
वाह रे वाह। कैफ खान माइक बंद कीजिए। वाह बहुत बढ़िया, सही जा रहे हैं आप लोग, टॉप कीजिएगा सब लोग। रिया रंजन, कितना होता है molecular weight?
Sir thousand Dalton से ज़्यादा।
थाउजेंड डाल्टन से ज्यादा। अच्छा हिमांशु श्रीवास्तव, क्या ये सही जवाब है?
No sir, more than और इक्वल टू थाउजेंड डाल्टन।
कहा था मैंने इक्वल भी बायो मैक्रो में ही आएगा, मोर देन तो खैर आएगा ही आएगा, ठीक। तो इसका मतलब Protein का मॉलिक्यूलर वेट या तो हजार डाल्टन या तो उससे ज्यादा है। और मैंने कहा था जितने भी बायो मैक्रो हैं, जिसमें कि कौन कौन आए थे, Protein आए थे, कार्बोहाइड्रेट आए थे, न्यूक्लिक एसिड आए थे, यही आए थे ना, लिपिड नहीं होता बायो मैक्रो, बायो माइक्रो था, याद करो। तो ये सभी को मैंने कहा था पॉलीमर है, याद आया? आज मैं इसका मतलब समझाता हूँ। देखो पॉली का मतलब होता है मोर देन वन, और मर का मतलब होता है यूनिट, मर मतलब यूनिट।
और पॉली मतलब मोर देन वन। यानी कि कोई एक यूनिट है जो बार बार रिपीट हो रहा है, रिपीट हो रहा है, रिपीट हो रहा है, जुड़ता जुड़ता जा रहा है और एक लंबा स्ट्रक्चर बना रहा है जिसको आप कह रहे हो पॉलीमर। और इस यूनिट को वहाँ कहते हो आप मोनोमर। यूनिट को क्या कहते हो? मोनोमर। यानी कि कोई एक ऐसा स्ट्रक्चर जो बार बार रिपीट हो हो के हो हो के एक लंबा स्ट्रक्चर बनाए, उसको कहते हैं मोनोमर, और जो लंबा स्ट्रक्चर बनता है उसको बोलते हैं पॉलीमर। सिंपल सी बात। और यहाँ पे मोनोमर, Protein का मोनोमर Amino Acid है। कौन है? Amino acid. अब आज के बाद मैं बार बार शॉर्ट में ए ए लिख दूँगा, Amino Acid. अब हम डिटेल में बात करेंगे Amino Acids के बारे में। ये था जस्ट फॉर इंट्रोडक्शन, यहाँ से भी क्वेश्चन आ जाता है, और just for understanding of the protein part. अब हमें आज की पूरी लेक्चर में Amino Acid को बहुत डिटेल में पढ़ना है बच्चों। तो now our topic is amino acid. Now our topic is amino, amino acid. अब सुनिएगा ध्यान से, यहाँ से क्या होगा ना, केमिस्ट्री का पार्ट आना शुरू होता है। घबराना नहीं है, केमिस्ट्री का जितना पार्ट आएगा, जितना पार्ट आपके काम का होगा, उतना मैं डील करते हुए ही आगे बढ़ूँगा। और ये मैं मान के चल रहा हूँ कि आपने ऑर्गेनिक बिल्कुल भी नहीं पढ़ा है। अच्छा, वैसे आप लोगों ने ऑर्गेनिक पढ़ा है कि नहीं पढ़ा है? हो रहा है क्या ऑर्गेनिक आपकी बच?
अभी अभी स्टार्ट हुआ है
अच्छा, क्या
शुरू
ऑनलाइन से।
लेक्चर क्या लेक्चर हुआ है ऑर्गेनिक का?
हुआ है। सर दो लेक्चर।
दो, दो से तीन, हाँ दो लेक्चर।
दो लेक्चर। अच्छा, तो आइसोमेरिज्म में तो नहीं पहुँचा होगा अभी, है ना?
No sir.
कोई बात नहीं है, मैं ये मान के चलता हूँ कि आप लोगों ने ऑर्गेनिक नहीं पढ़ा है और उसी हिसाब से मैं अब स्टार्ट कर रहा हूँ, ठीक है? बस समझते चलिएगा और माइंड को सेट कर लीजिए कि जितना ऑर्गेनिक रिक्वायर्ड है बायोमोलिक्यूल्स को समझने के लिए उतना मैं लेके ही आया हूँ, ठीक है? चलिए, Amino Acid. देखिए, अमीनो का मतलब यहाँ पे क्या है? अमीनो एक ग्रुप होता है जो कि एल्कलाइन ग्रुप होता है। अब ये ग्रुप क्या होता है? केमिस्ट्री में आप पढ़ रहे होंगे या पढ़ेंगे ऑर्गेनिक में, क्या होता है ना कि केमिस्ट्री की एक इंटरनेशनल ब्रांच है जिसको कहते हैं आईयूपीएसी, आईयूपीएसी, ठीक है? और ये आईयूपीएसी डिसाइड करती है कि केमिस्ट्री में कौन-कौन से कंपाउंड या कौन-कौन से मॉलिक्यूल, यूँ बोलो मॉलिक्यूल फंक्शनल, फंक्शनल रोल दिखाते हैं। क्या दिखाते हैं? Functional role. अब किसी का फंक्शनल रोल एसिडिक होता है तो किसी का फंक्शनल रोल बेसिक होता है। तो इसी बिहाफ पे एसिडिक फंक्शनल ग्रुप और बेसिक फंक्शनल ग्रुप डिसाइड किया जाता है। फिर जाके आईपीएससी के अकॉर्डिंग कौन ज्यादा रिएक्टिव फंक्शनल ग्रुप है, ये इसका प्रायोरिटी रूल दिया जाता है, प्रायोरिटी रूल। ये सब आप पढ़ेंगे ऑर्गेनिक में, अभी स्टार्ट हुआ है, पढ़ते रहेंगे आगे, ठीक? आईपीएससी में आप पढ़ेंगे। तो नाउ मैं कह रहा हूँ यहाँ पे बेसिकली दो फंक्शनल ग्रुप है, एक है अमीन एमीन। और एमीन इन जनरल ये होता है एन एच टू, ठीक। लेकिन अगर हम ये लिखें एन एच, एन एच, ये भी अमीन है, सुनना ध्यान से। अगर मैं लिख दूँ एन एच, ये भी अमीन है, लेकिन इसको I M I N E imine कहना पड़ता है, इमीन। बेसिकली ये प्राइमरी अमीन है, ये प्राइमरी अमीन है और ये सेकेंडरी अमीन है, ये सेकेंडरी अमीन है, और सेकेंडरी अमीन को ही हम लोग इमीन कहते हैं। तो है तो वो भी अमीन ही ना, और उसी से वर्ड आया है यहाँ अमीनो। तो अमीनो वर्ड का मतलब क्या होता है? अमीन। और ये एक प्रकार का, ये दोनों ही, चाहे हो अमीन चाहे हो इमीन, ये एक प्रकार का बेसिक फंक्शनल ग्रुप है। कैसा फंक्शनल ग्रुप है? बेसिक, बेसिक फंक्शनल ग्रुप है। मतलब ये जब रिएक्टिविटी शो करता है तो एज अ बेस बिहेव करता है, एज अ बेस बिहेव करता है। सेकेंड वर्ड है यहाँ पे एसिडिक, मतलब यहाँ पे कोई एसिडिक फंक्शनल ग्रुप है, और वो है यहाँ पे कार्बोक्सिलिक एसिड। क्या बोला मैंने? कार्बोक्सिलिक एसिड, कार्बोक्सिलिक एसिड। और आप लोग जानते हैं कार्बोक्सिलिक एसिड का formula C double O H, जैसा नो। अगर इसका स्ट्रक्चर फार्मूला लिखना तो कैसे लिखोगे? सी एक इधर छोड़ दिया, एक किसी के साथ बाइंड अप होगा, डबल ओ डबल बॉन्ड के साथ, और इधर O H, C O O H, ये एसिड एक प्रकार। तो आप कहेंगे अकॉर्डिंग टू आईपीएससी ये क्या है? ये एसिडिक, एसिडिक फंक्शनल ग्रुप है, एसिडिक फंक्शनल ग्रुप है। नाउ अब समझना ध्यान से, यानी कि अगर मैं एक साथ मिला के बोलूं अमीनो एसिड, तो अगर मैंने Amino Acid कहा, यानी कि उसमें मैंने नाम बेस का भी ले लिया और उसमें मैंने नाम एसिड का भी ले लिया। केमिस्ट्री में अगर कोई एक ऐसा मॉलिक्यूल है जो एसिडिक ग्रुप भी रखता है और बेसिक ग्रुप भी रखता है, मींस वो पर्टिकुलर मॉलिक्यूल एसिड की तरह भी बिहेव कर सकता है, बेस की तरह भी बिहेव कर सकता है एज पर द सिचुएशन। तो ऐसे मॉलिक्यूल्स को केमिस्ट्री में कहा जाता है एम्फोटेरिक। क्या बोलते हैं? एम्फोटेरिक। एम्फो मतलब बहुत, अटेरिक मतलब यहाँ पे एसिडिक एंड बेसिक मतलब कि नेचर है, वो मॉलिक्यूल्स का नेचर है, दोनों नेचर मतलब कि एसिडिक बेसिक दोनों नेचर, ऐसे ही मॉलिक्यूल को कहते हैं एम्फोटेरिक मॉलिक्यूल। और Amino Acid ऐसा ही है क्योंकि अमीनो में amino amine base functional, basic functional group है और acid carboxylic acid acidic functional group है, इसका मतलब Amino Acid एम्फोटेरिक मॉलिक्यूल।
रही बात कि सर अगर ऐसा है तो अभी अभी आपने कहा कि सर केमिस्ट्री में आईपीएससी ने बहुत सारे फंक्शनल ग्रुप को डिस्क्राइब कर लिया है और उसका एक प्रायोरिटी रूल है काई के लिए, कौन कितना ज्यादा फंक्शनल, कौन कितना ज्यादा एक्टिव, कौन कितना ज्यादा पावरफुल ग्रुप। तो अगर सर अमीन और कार्बोक्सिलिक एसिड में देखा जाए कि कौन कितना ज्यादा फंक्शनल और एक्टिव, तो वैसे तो अकॉर्डिंग टू आईपीएससी ज्यादा एक्टिव एसिडिक है। कौन? एसिडिक। इसका ये कतई मतलब नहीं है कि अमीनो एसिड कभी भी बेस की तरह बिहेव नहीं करेगा। अरे भैया मैं वो कह ही नहीं रहा हूं ना, मैं तो ये कह रहा हूं ना कि अकॉर्डिंग टू आईपीएससी इन दो फंक्शनल ग्रुप में कौन ज्यादा रिएक्टिव, तो ज्यादा reactive carboxylic acid, acidic group, और कम reactive amine group. But amino acid as per the situation, situation क्या है मैं भी आपको आगे डिस्क्राइब करूंगा, pH. As per the situation amino acid acid की तरह भी बिहेव करता है और अमीनो एसिड बेस की तरह भी बिहेव करता है और amino acid at a time दोनों की तरह भी बिहेव करता है। यह डिपेंड करता है कि अमीनो एसिड जिस मीडियम में रखा गया है उस मीडियम का पीएच क्या है। यह हुआ अमीनो एसिड के बारे में उसकी नेचर। अब हम कहते हैं कि अमीनो एसिड की स्ट्रक्चर को एक्सप्लेन करें। अच्छा, कोई बच्चा ध्यान देगा कि जब ये मीटिंग एक मिनट बचा होगा तो मुझे ध्यान दिला दे ताकि मैं सारे स्क्रीनशॉट आपको दिलवा दूं फटाफट, ठीक है। कोई एक बच्चा ध्यान दिला देगा, हाथ खड़ा कर देना कोई भी, मुझे याद आ जाएगा, ठीक है। जिसको जिसको याद है हाथ खड़ा कर देना, मैं स्क्रीनशॉट दिलवा दूंगा, ठीक है। पढ़ो अभी चुपचाप। तो मैं कह रहा हूं कि अमीनो एसिड का स्ट्रक्चर, स्ट्रक्चर को आइए समझते हैं, केमिकल स्ट्रक्चर। देखिए भैया, एनसीईआरटी ने लिखा है कि amino acid are structurally substituted methane. क्या लिखा है? सब्स्टिट्यूटेड मीथेन। तो सबसे पहले हम लोग मीथेन को समझते हैं। मीथेन का केमिकल फार्मूला होता है सी एच फोर, ये तो हुआ केमिकल फार्मूला। अब हम इसका स्ट्रक्चरल फार्मूला लिखें तो बताइए, आप इनऑर्गेनिक में भी पढ़ेंगे इसको, ऑर्गेनिक में भी पढ़ेंगे। आप क्या करते हैं, कार्बन का वैलेंसी कितना दिखाते हैं? चार, कार्बन is tetravalent. तो चार बॉन्ड बनाइए, एक दो तीन और चार, चार बॉन्ड बनाए। अब अगर ये चार बॉन्ड बना रहा है तो किसी न किसी एटम के साथ बना रहा होगा कार्बन चार बॉन्ड, तो कौन एटम के साथ बना रहा है? दिख ही रहा है सी एच फोर है तो हाइड्रोजन चार, चार हाइड्रोजन, ये देखो चार हाइड्रोजन, ठीक है साहब। एनसीईआरटी ने क्या कहा, car amino acid are substituted methane. एक रिएक्शन होता है सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन, आप ऑर्गेनिक में पढ़ेंगे, जहां पर किसी भी एक कंपाउंड से या मॉलिक्यूल से किसी एटम को सब्स्टिट्यूट किया जाता है, मतलब रिप्लेस किया जाता है।
और यहाँ पर इन मीथेन में तीन हाइड्रोजन को सब्स्टिट्यूट कर देना है। कितने हाइड्रोजन को? तीन हाइड्रोजन को हटा देना है। और तीन हाइड्रोजन को हटा के तीन अलग अलग फंक्शनल ग्रुप लगाना है। क्या बोला मैंने? तीन अलग अलग फंक्शनल ग्रुप लगाना है। और मैं आपको बता रहा हूँ according to biochemistry amino के केमिकल स्ट्रक्चर फार्मूला को लिखने के लिए मोस्ट सही तरीका क्या है? देखो, आप क्या करना, इधर और इधर वाले में से एक हाइड्रोजन को हटाना, लेफ़्ट और राइट में से। लेफ़्ट से कि मैंने इसको हटाया, ठीक, और ऊपर और नीचे वाले दोनों को हटा देना। हटा दिए, तीन हाइड्रोजन हट रहा है तो उसके बदले तीन अलग अलग ग्रुप जोड़ना है। This is the condition of substitution. एक ग्रुप आप जोड़ देना सी ओ ओ एच, आपको दिख ही रहा होगा फंक्शनल ग्रुप एक। एक आप जोड़ देना अमीन, मोस्ट ऑफ the में अमीन ही होता है, बस एक ऐसा अमीनो एसिड है जिसमें इमीन होता है, और वो बात मैं आपको बता ही देता हूं, imine found in proline amino acid. Proline एक अमीनो एसिड है, केवल उसी में मिलता है, ये अमीनो एसिड है, बाकी सब में अमीन मिलता है, बाकी सब में अमीन मिलता है। तो इसीलिए हम लोग प्रोलीन को कहते हैं सेकेंडरी अमीनो एसिड, या इसको कह सकते हैं हम लोग imino acid, I A, imino acid, I A, okay. और ये क्या है, तो एक जोड़ दिया, अच्छा वो अमीन भी हो सकता है, अमीन भी हो सकता है, आपको मैं स्ट्रक्चर दिखा दूँगा, ठीक है। Then एक और ग्रुप जोड़ना है यहाँ पे, सब्स्टिट्यूशन तीन हाइड्रोजन को करना है, तो एक जोड़ना है आर ग्रुप। अब ये आर क्या होता है, इस पे अभी हम बात करते हैं। R group, R is variable here. चलिए अब आप उसका केमिकल स्ट्रक्चर लिखिए, तो मैंने क्या कहा था, कार्बन यहाँ लिख लीजिएगा, और इधर वाले मतलब कि राइट और लेफ्ट में से एक हाइड्रोजन को ऐसे एज it is रहने दीजिएगा। अब कन्वेंशनली, कन्वेंशनली मतलब जैसा लिखा आ रहा है स्टार्टिंग से बायोकेमिस्ट्री में, उसके अकॉर्डिंग आप सी ओ एच को ऊपर लिखिए क्योंकि वो ज्यादा रिएक्टिव होता है इसीलिए, और यहाँ नीचे लिखिए आर ग्रुप को क्योंकि वो वेरिएबल होता है इसीलिए, और इधर लिख दीजिए एन एच टू को। कन्वेंशनली ऐसा ही लिखा जाता है, अगर आप इसके अलावा कोई और स्ट्रक्चर लिख देंगे तो गलत नहीं है वो, लेकिन आपको ज्यादातर अच्छी बुक्स में, बायोकेमिस्ट्री की हायर क्लासेस के बुक में ऐसा ही स्ट्रक्चर देखने को मिलेगा अमीनो एसिड का। यही अमीनो एसिड है, यही अमीनो एसिड है। ये जो मैंने यहाँ पे स्ट्रक्चर लिखा है, मैं इसको डब्बे में घेर देता हूँ, यही अमीनो एसिड है बच्चों, ये अमीनो एसिड है। क्या ये अमीनो एसिड कलरलेस होता है? बता देता हूं मैं, अमीनो एसिड का कोई अपना कलर नहीं होता जब तक ये Protein ना बन जाए जुड़ जुड़ के। अमीनो एसिड कलरलेस होता है, ऑर्डरलेस होता है, मतलब किसी प्रकार का कोई उसका स्मेल नहीं होता है कि आप पहचान लो कि हाँ हाँ ये तो अमीनो एसिड है, नहीं।
कलरलेस, ऑर्डरलेस और क्रिस्टलाइन सॉलिड होता है। आप कहोगे ना सर ये पर्टिकुलर कंपाउंड किस फॉर्म में मिल रहा है? ये सॉलिड के फॉर्म में। गोपाल क्या कर रहे हैं आप, बैठिए सुनिए ना ध्यान से, पढ़ाई कीजिए ना, क्या कर रहे हैं आप, इधर से उधर इधर से उधर। आप प्रूफ कर रहे हैं कि आपका कंसंट्रेशन नहीं है क्लास में, ये इधर से उधर लिख रहा है, बताओ, पढ़ाई कीजिए इधर। तो मैं कह रहा हूं ये कलरलेस होता है, ये ऑर्डरलेस होता है, और ये जो अमीनो एसिड है इसके बारे में हम बात कर रहे हैं, ये क्रिस्टलाइन सॉलिड होता है। लो मैं लिख देता हूं इधर, ये क्रिस्टलाइन सॉलिड होता है। मतलब आप कहोगे ना सर ये लिक्विड है या सॉलिड है या गैस है, तो ये क्रिस्टलाइन सॉलिड, आप सॉलिड स्टेट में पढ़ेंगे कि क्रिस्टलाइन सॉलिड और एमॉर्फस सॉलिड दो अलग अलग प्रकार के सॉलिड स्टेट होते हैं। आपको ट्वेल्थ वाले साल बहुत डिटेल में पढ़ाएंगे। तो अभी आप सिंपली याद कर लो कि क्रिस्टलाइन सॉलिड होता है। ये सारी प्रॉपर्टी एनसीईआरटी में दी हुई है, केमिस्ट्री की एनसीईआरटी में सब क्वेश्चन बनता है एग्जाम में, जेईई मेंस में और नीट में भी बन सकता है कि ये कलरलेस होता है, ये ऑर्डरलेस होता है, ये क्रिस्टलाइन सॉलिड होता है। ये सब आपके नोट्स में नहीं है क्योंकि मैं यहाँ पे मैथ और बायो दोनों को लेके चलता हूँ, तो ये सब आप अपने नोट्स में अपने हिसाब से ऐड करना, तभी मैं स्क्रीनशॉट दिलवा रहा हूँ, ठीक है। तो ये क्रिस्टलाइन सॉलिड होता है, not amorphous solid. No, ऐसा ही कई सारा स्ट्रक्चर मिलके तैयार करता है Protein. अब हम इसके बारे में कुछ बात करते हैं। देखिए हाइड्रोजन तो खैर यहाँ पे हाइड्रोजन वो सब्स्टिट्यूट हुआ भी नहीं, एक हाइड्रोजन, यानी कि तीन सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन ही हुआ है, three times. One times hydrogen substituted by carboxylic group, one times hydrogen substituted by amine group, and in particular amino acid like proline substituted by imine group, वो भी एक प्रकार का अमीन ही है, सेकेंडरी अमीन, और one time substituted by R group. Now we are talking about R group. ये आर ग्रुप क्या है? बेसिकली ये साइड चेन कहा जाता है इसको, साइड चेन, जो कि अलग-अलग अमीनो एसिड में वेरिएबल है। क्या कहा मैंने? अलग-अलग अमीनो एसिड में वेरिएबल है। बाकी ये तीनों जितने भी हैं, कौन-कौन, चाहे वो आपका हाइड्रोजन, चाहे वो आपका कार्बोक्सिलिक ग्रुप, चाहे वो आपका अमीन ग्रुप, ये तो सभी में कॉमन है। अरे ये तो सभी में कॉमन है ना। सीओएच सीओएच होता है, एसिड है तो है, NH2 NH2 होता है, बेस है तो है, हाइड्रोजन हाइड्रोजन होता है, हाइड्रोजन है तो है, लेकिन आर ग्रुप वेरिएबल होता है। और ये आर ग्रुप, सुनना ध्यान से, ये जो वेरिएबल है ये एसिडिक भी हो सकता है, ये बेस भी हो सकता है, और ये हो सकता है ना एसिड की तरह बिहेव कर रहा हूं ना बेस की तरह बिहेव कर रहा हूं, ये भी हो सकता है। तो इस बिहाफ पे ये अमीनो एसिड का नेचर डिसाइड कर देगा। कौन? Are group.
क्योंकि कार्बोक्सिलिक और अमीन तो इक्वल में है अभी, एक कार्बोक्सिलिक ग्रुप एक अमीन ग्रुप, और दोनों को मिला दें तब तो एम्फोटेरिक बन गया ना। एक एक कार्बोक्सिलिक और एक एक अमीन ग्रुप है सारे अमीनो एसिड में, उस अकॉर्डिंग तो सबके सब अमीनो एसिड है। लेकिन मैंने आपको क्या कहा, अमीनो एसिड एसिडिक भी हो सकता है, बेसिक भी हो सकता है, न्यूट्रल भी हो सकता है। It depends upon R group. अगर आर ग्रुप में एसिडिक फंक्शनल ग्रुप आ रहा है तो ओवरऑल ज्यादा नंबर ऑफ फंक्शनल ग्रुप हो जाएगा, बोलो। और अगर आर ग्रुप में फंक्शनल ग्रुप आ रहा है तो ओवरऑल फंक्शनल ग्रुप ज्यादा हो जाएगा। और अगर आर ग्रुप न्यूट्रल हो गया तब तो पहले से ही COH और NH2 एक एक गो है, तो ये मॉलिक्यूल एम्फोटेरिक होगा, मतलब एसिड की तरह भी बिहेव करेगा, बेस की तरह। डन। तो ये तो हुआ अमीनो एसिड के बारे में जनरल बातें। अब मैं यहाँ से क्वेश्चन कर रहा हूं, दो क्वेश्चन है अपने सामने। Question number one, question number one, ये एग्जाम का क्वेश्चन है। Physical and chemical property of amino acid, physical and chemical property of amino acid due to, option one, due to, option दे रहा हूं मैं, first option, second option, third option, fourth option. Physical and chemical property of amino acid due to, first R group, second H, third नहीं एच नहीं, यहाँ पे लगाओ C O H, second C O O H, third N H two, fourth all. सभी लोग अपना अपना आंसर कमेंट में दीजिए फटाक से, कमेंट में, एक दूसरे का आंसर देख के नहीं देंगे। फट से टाइप कीजिए वन टू थ्री फोर में, वन टू थ्री फोर में टाइप कीजिए फट। मैं तब तक दूसरा क्वेश्चन लिख रहा हूं यहाँ पे।
सर वहाँ पे आर के बगल में क्या लिखे हैं?
कहा ये साइड चेन,
वहां पर कोने कोने में साइड चेन।
अरे एन है यार ये, ठीक है, साइड चेन,
नहीं सर, नहीं सर, वो चेयर लग रहा था, लिख, लिखे थे तो।
ठीक है। सभी लोग आंसर दीजिए कमेंट में।
अभी क्वेश्चन नंबर टू का आंसर कोई नहीं देगा, अभी केवल वन का कहा है मैंने। चलिए एक बार आंसर देख लें। कुछ कह रहे हैं ऑल, कुछ कह रहे हैं वन, कुछ कह रहे हैं फोर, कुछ कह रहे हैं वन, कुछ कह रहे हैं आर ग्रुप। भाई आंसर में तो बहुत डाइवर्सिटी देखने को मिलता है। तो जिनका भी आंसर ऑल है वो सही है। किनका किनका ऑल है एक बार देख लिया जाए। जो ऑल कह रहे हैं उनका आंसर सही है। ऑल कहने वाले हैं कैफ खान, गोपाल, हिमांशु, ज्योति, दोनों ज्योति, ठीक है, ऑल सही है। देखिए भैया एक बात जानिए, अभी मैंने कहा आपको कि जो अमीनो एसिड है उसकी प्रॉपर्टी या तो एसिडिक होगी या तो बेसिक होगी, and it depends upon R group, ये बात सच है। लेकिन अगर आर ग्रुप न्यूट्रल निकल गया तो ये भी तो एक नेचर है भैया, फिजिकल एंड केमिकल प्रॉपर्टी, कि आर ग्रुप की फिजिकल स्ट्रक्चर क्या है, उसकी केमिकल प्रॉपर्टी क्या है, कि वो न्यूट्रल है। और अगर न्यूट्रल है तो सी ओ एच और एन एच टू तो पहले से ही फंक्शनल ग्रुप है। तो यानी कि यहाँ पर किसी भी पर्टिकुलर Amino Acid का फिजिकल एंड केमिकल प्रॉपर्टी तीनों मिलकर डिसाइड कर रहा है, इसमें हाइड्रोजन का कोई रोल नहीं है, हाइड्रोजन का कोई रोल नहीं है। हाइड्रोजन, अ, Amino Acid का physical and chemical property decide नहीं करता। और दूसरी बात, दू-, दूसरे क्वेश्चन पे चलते हैं, फटाक से सब लोग आंसर मारिए। सेकंड क्वेश्चन है unique, unique, unique physical and chemical property of amino acid due to, वही आंसर है, first R group, second carboxylic group, third amine group और फोर्थ ऑल। आंसर मारिए, यूनिक पूछा गया है भाई, सभी लोग आंसर दे दिए, एक दूसरे का देख के दे रहा है लगता है। अब जिनका आंसर वन है वो सही है, क्योंकि यहाँ अब बोल, बोल दिया गया यूनिक। अब मुझे एक बात बताओ, यहाँ पे लिखा है ना कि C O H, N S two और एच, ये तो सभी में कॉमन है। तो जब सभी में कॉमन है, किसी भी पर्टिकुलर Amino Acid का यूनिक नेचर तो आर ग्रुप के वजह से हो सकता है ना, और आर ग्रुप सभी का अलग-अलग होता है, हर Amino Acid का आर ग्रुप अलग-अलग होता है, और उसी आर ग्रुप के बिहाफ पे Amino Acid का नेचर डिसाइड होता है कि किस पर्टिकुलर अलग ही टाइप का Amino Acid. चलिए स्क्रीनशॉट ले लीजिए फटाफट, जल्दी से लीजिए। आपको जो बात है नोट्स में ना मिले आप स्क्रीनशॉट से स्लाइड से ऐड कर लीजिए अपने नोट्स में।
ले लीजिए। और अब अगले मीटिंग में हम आपसे बात करते हैं। जस्ट अगला मीटिंग क्रिएट कर रहा हूँ, सभी लोग ज्वाइन कर लीजिएगा फटाफट। अगले मीटिंग में हम आपसे बात कर रहे हैं अलग अलग अमीनो एसिड का अलग अलग आर ग्रुप है, उसके बारे में हम आपसे चर्चा करेंगे। और अगर आपका कोई डाउट है तो हम अगले मीटिंग में ही ले लेते हैं। अगर कोई डाउट है तो बोल दीजिए। यहाँ तक, यहाँ तक किसी को कोई डाउट है तो हाथ खड़ा कीजिए। एनी डाउट यहाँ तक? आर ग्रुप के बारे में मत पूछना, वो तो मैं भी डिटेल में बताऊँगा आपको। नहीं है? चलिए यहाँ तक संभालिए मामला जल्दी से, फिर बढ़ते हैं आगे अगले मीटिंग में।